गुरु भगवान के प्रेम के अनंत अनंत शुक्राने हैं। हमारे गुरु दादा भगवान अगर उनकी जीवनी की तरफ देखें तो दो चीज़ें उसमें देखने में आती हैं। एक तो जीवन में कभी कोई मोड़ आता है, कुछ ऐसी घटना घटती है जो हमको भगवान की तरफ मोड़ देती है। उनके जीवन में भी ऐसी घटना हुई, व्यापार एकदम से ख़त्म हो गया और उनके सामने कोई रास्ता ऐसा नहीं था, बड़ा परिवार था, तो कुछ कारणवश उनके मन में जैसे आता ही है लोगों के, हम तो आत्महत्या कर लेते हैं, इससे तो मर जाएं तो ठीक है, ऐसे जीने का क्या फ़ायदा है, ऐसे लोगों मन में आती हैं बातें, सबके ही आती हैं, कभी ना कभी आई होंगी, आती होंगी, अरे इससे तो मर जाना ही ठीक है, बेकार है, ऐसी कोई ज़िंदगी है क्या, ये क्या है, वो क्या है। वो तो वो चल पड़े। आ, उस समय लखनऊ में थे, तो गोमती नदी में आत्महत्या करने के लिए चल पड़े। तो एक मित्र ने उनको रोक लिया, वो समझ गया कि कुछ गड़बड़ है, वो लेकर गया उनको गुरु के पास। बस वो दिन था, उसके बाद दादा भगवान सत्संग में लग गए। पहले दस साल उन्होंने पूरा अध्ययन किया ज्ञान का, पूरा अध्ययन किया। चालीस साल की उम्र से लेकर पचास साल की उम्र तक उन्होंने अध्ययन किया। गुरु का सानिध्य उनको सिर्फ छः महीने का ही मिल पाया था, फिर वो कहीं चले गए थे। तो अध्ययन करके फिर उन्होंने सत्संग करना शुरू करा। दादा भगवान के जीवन से देखने में आता है कि जब उनका भाव हुआ कि मैं सत्संग करूं, आगे बढ़ना क्या होता है? आगे बढ़ना तो बाद में समझ में आता है, पहले तो हम गुरु को देखते हैं कि वो सत्संग कर रहे होते हैं और बहुत सारे लोग उनको पूछ रहे होते हैं, मान सम्मान दे रहे होते हैं और ज्ञान ले रहे होते हैं, और ज्ञान से इतने सारे लोगों का जीवन बदल रहा होता है। Change your thoughts, change your life, बदले विचार बदले जीवन। इतने लोगों का जीवन बदल रहा होता है, इतने लोगों के जीवन में आनंद शांति आ रही होती है, इतने लोगों को खुशी मिल रही होती है, इतने लोगों को मतलब शब्द कम है, लाभ ही लाभ हो रहा होता है। तो ऐसा देखकर हम भी प्रेरित होते हैं कि हमारा भी जीवन गुरु जैसा हो, जितना भी हो पाए, थोड़ा हो पाए, ज़्यादा हो पाए, जैसा हो पाए, हम हमारा एक संकल्प उठता है कि हमारा जीवन भी निष्कामी बने, जैसे गुरु का है ऐसा हमारा जीवन भी निष्कामी बने। अब बढ़ना क्या है? बढ़ना तो सबके लिए अलग-अलग है, सबका अपना अपना होता है, अपने अपना तरीका होता है, अपना अपना स्टाइल होता है, अपना अपना एटीट्यूड होता है।
अब इसमें हमने देखा गुरु को कि वो ज्ञान दे रहे होते हैं। ज्ञान कहाँ से आया? ज्ञान अध्ययन से आता है, स्वाध्याय कहते हैं उसको। श्रवण मनन निदिध्यासन, तो सुनना, मनन करना, मनन करने में पढ़ना आ गया, स्वाध्याय आ गया। निदिध्यासन निरंतर दीर्घ काल तक बुद्धि को आसन की तरह स्थापित करे, अर्थात अपनी बुद्धि को स्थिर करे। सबकॉन्शियस माइंड को स्थिर करने के लिए, चेंज करने के लिए रेपिटेशन चाहिए, रेपिटेशन। और रेपिटेशन हमें सत्संग में लगातार होता है। तो हम सत्संग में लगते हैं, सुनते हैं, मनन करते हैं। अब दादा भगवान ने क्या करा कि भाई अब पढ़ लिया, बहुत सुन लिया, डायरियाँ भर ली, अब कुछ तो काम आना चाहिए। तो ऐसे तो हम लोग भी देखते हैं, प्रवचन हो रहे हैं जगह जगह, कहीं भागवत जी हो रही हैं, कहीं रामायण हो रही है, कहीं कहीं कोई शिव विवाह हो रहा होता है, कहीं वन, वन इवनिंग, एक इवनिंग का हम कई जगह प्रोग्राम देखते हैं, भजन संध्या हो रही होती है, ये होता है। हाँ, हमने देखा गुरु को सत्संग करते हुए, तो हम सत्संग करें। अब सत्संग करें, सुने कौन? कहाँ से लाओगे आप सुनने वाला? दादा भगवान के सामने भी यही प्रश्न था। आज दादा भगवान का सत्संग पूरे वर्ल्ड में, पूरी दुनिया में जगह जगह हो रहा है। सत्संग का ऐसे बना हुआ है, दायरा बना हुआ है। तो बना कैसे, शुरू कहाँ से हुआ? पार्क में बैठे थे या अखबार पढ़ रहे थे दादाजी, ऐसे ही खोल के जैसे होता है, कुछ कोई काम की चीज़ मिल जाए। तो एक आदमी आया, बोला क्या खबर चार है? खबर चार मतलब आज की क्या खबर है, ताज़ा खबर आज की। तो बोलते तू आत्मा है। हैं, हैं? ये क्या हुआ भाई? <laughs> ये क्या हुआ? <laughs> यहाँ से सत्संग शुरू हुआ। <laughs> पूछा क्या कह रहे हैं आप? तो उन्होंने फिर ज्ञान की बातें उसको बताना शुरू करा, उसको कुछ अच्छा लग गया। देखिए होता है ना, जब हमारा संकल्प होता है ना, तो हमें भी कोई ना कोई मिल जाता है। जो लोग कहते हैं हमें कोई मिलता नहीं है सुनने वाला, इसका मतलब उनका संकल्प नहीं है, इसलिए वो ऐसा कह रहे हैं। उनका खुद का संकल्प नहीं है। कंफर्ट जोन से बाहर निकलना हर एक के बस की बात नहीं होती है। जिसके मन में आ जाता है कि मुझे सत्संग करना है, बढ़ना क्या है, पहला हमारा जो स्टेप है वो सत्संग करना ही बढ़ने का फर्स्ट स्टेप है। अगर ये नहीं किया हमने तो और तो करते रहो, भूखे हो खिलाते रहो, आप ज़िंदगी भर खिलाते रहो, भूखा ही रहेगा। एक टाइम आप खिलाओगे, नेक्स्ट टाइम फिर भूखा, फिर खिलाओगे, फिर अगले टाइम फिर भूखा। भूखे हो खिलाते रहो आप, कभी पूरा नहीं पड़ेगा। किसी को कितना भी पैसा आप देते रहो, कभी पूरा नहीं पड़ेगा। मच वांट्स मोर की बीमारी सबको लगी हुई है। आप हज़ार रुपये किसी को देते हो, अगले दिन फिर खड़ा हो जाएगा, भाई कल तो दिए थे, बस खर्च हो गए साहब। टेलीफोन रिचार्ज आजकल कितना महंगा हो गया है, बड़ा फ़ोन है मेरे पास। है तेरे पास बड़ा फ़ोन, तू क्या करता है बड़े फ़ोन का? क्यों? मैं Facebook देखता हूँ, Facebook पे लगा रहता हूँ। पाँच सौ रुपये तो उसके वो जाते हैं महीने के, तो आपने एक हज़ार दिए, पाँच सौ तो उसने रिचार्ज करा लिया सबसे पहले, पाँच सौ का सामान वामान ले आया कुछ।
है ना। हम्म, ये सब भी तो है ना, बड़ा चक्कर है। आप किसी को दो पीना मत, वो कहेगा ना जी मैं तो पीता ही नहीं हूँ। आप थोड़ी देर इधर उधर घूमते रहो, वो सीधा गया वहाँ पर, कहाँ पर सब जानते होंगे। दो तो फर्स्ट स्टेप बढ़ने का है सत्संग। सत्संग का मिसयूज नहीं होता, नहीं हो पाएगा। करेगा भी कोई तो वो खुद भरेगा, पकड़ा जाएगा। तो ऐसे करके तो हम सत्संग से शुरू करते हैं, आरंभ करते हैं। तो उन्होंने एक व्यक्ति मिला, थोड़े दिन होता रहा, उसकी बातचीत होती रही। एक दिन बारिश आ गई, बारिश आ गई तो अब क्या करें, बोले मेरे घर चलिए, मेरे घर सामने ही है। झट से उसके घर में जाके बैठ गए, ड्राइंग रूम में दादा भगवान और वो बैठकर, तो उसकी मिसेज निकल आई, कुछ सुना, कान में पड़ा, क्या मैं बैठ सकती हूँ? हाँ हाँ बैठिए। बस वहाँ वो, फिर उन्होंने अपनी जान जान पहचान वालों को बुला लिया। ऐसे करके धीरे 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 धीरे, अब इसमें एक साल लगा, दो साल लगा, कितना लगा मुझे ठीक से नहीं मालूम है, पर यह मालूम है कि बहुत टाइम लगा था दादा भगवान को एक छोटा सा ग्रुप बनाने में। आप कहते हैं ना कुछ सुनता नहीं है, एक भी सुनने वाला मिल जाए वहीं से आपकी शुरुआत हो जाएगी। दादा भगवान की ऐसे ही हुई। और धीरे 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 कई साल लगे तो एक छोटा सा ग्रुप बना था। 85 इयर्स की एज में दादा भगवान का शरीर पूरा हुआ था, तो 50 से लेकर 85 मतलब 35 इयर्स उन्होंने सत्संग किया। गीता भगवान जुड़ गए और प्रेमी लोग जुड़ गए, वो सत्संग करने लगे। धीरे धीरे बढ़ता गया बढ़ता गया। मुंबई पहुंच गए थे ये लोग, मुंबई में बढ़ता गया। गीता भगवान शादी होकर मुंबई गए थे। लक्ष्मी भगवान मुंबई के हैं, बहुत सारे प्रेमी मुंबई में, तो वहाँ से फिर बढ़ा, फिर अहमदाबाद, इधर उधर, फिर लखनऊ में तो क्योंकि शुरू ही हुआ था तो लखनऊ से फिर बढ़ता गया। इधर की सारी बेल्ट नॉर्थ की ये लखनऊ से कवर हुई। हम लोग भी वहीं से, हमारा जो शुभारंभ हुआ था वो लखनऊ से ही हुआ था। उसके बाद दादा भगवान के पास मुंबई। अब मुंबई में जब मैं जाता था, सत्संग सुनता था, दादा भगवान बहुत सारी चीज़ें ऐसी लेते थे, मैं सोचता था हम लोगों के यहाँ तो ये सब नहीं होता, चालाकी, चतुराई, इंगड़ी सिंगड़ी, टेढ़ मेढ़, ज़्यादा पैसे का लालच, ब्याज पर पैसा उठाना, ये करना वो करना। मैं सोचता था क्या बातें चलती हैं सत्संग में, हमारे यहाँ तो ये सब होता नहीं। मैं तो नौकरी वाला आदमी था, अपना काम पर गए, वापस आए, अपना सत्संग में सत्संग सुनते थे। हमारे यहाँ तो ये सब कुछ नहीं होता है। पर मुझे नहीं मालूम था कि अगर गुरु कुछ कह रहे हैं तो मेरे लिए ही खाली नहीं कह रहे, वो सबके लिए कह रहे हैं। जब सत्संग में मैं बढ़ा तो मुझे लगा हाँ ये सब चीज़ें ज़रूरी हैं, क्योंकि लोगों के जीवन में कुछ खराबियाँ, खामियाँ, कमियाँ, गलतियाँ होती हैं।
हमें नहीं पता होता, हम जो बेईमानी कर रहे हैं हमको लगता है पार्ट ऑफ द गेम है। इसी तरह होता है, दाल में नमक तो चलता है ना, तो थोड़ी बहुत बेईमानी तो चलती है ना। हमने ये सीखा हुआ था, हमारे सबकॉन्शियस माइंड की फीडिंग थी, जो मेरे यहाँ नहीं थी। मेरे यहाँ कभी कारोबार कोई बिजनेस होता नहीं था, मैं नहीं जानता था कि चालाकी भी होती है, बेईमानी भी होती है, ये सब कुछ मुझे नहीं पता था। पर धीरे धीरे जब मैंने भी बिजनेस स्टार्ट करा, वो चला ही नहीं। क्यों नहीं चला? क्योंकि सत्संग में हर समय मुझे लगे रहना पड़ता था। अम्मा जी छोड़ते ही नहीं थे मुझे दुकान पर, आ जाओ आ जाओ, ये आए हैं वो आए हैं, सत्संग करो सत्संग करो, सत्संग सत्संग का अगर एक बार संकल्प हो गया तो उस व्यक्ति का बिजनेस चलना मुश्किल होता है। ये मैं बहुत देख रहा हूँ। अगर आप ठीक से संकल्प कर लो कि मुझे मेरा जीवन निष्कामी बने, मुझे सत्संग में लगना है, तो फिर बिजनेस नहीं चलेगा। ये जो नकली नकली संकल्प करते रहते हैं ना, हम लगना चाहते हैं लगना चाहते हैं, लगे रहते हैं बिजनेस में, संकल्प है बिजनेस का, उनका बिजनेस अच्छा चलता रहता है। आप जुड़े रहो सत्संग से, सत्संग सुनते रहो, थोड़ा बहुत कभी करते रहो, हफ्ते में एक दिन कर लो, पर संकल्प रखो बिजनेस, पैसा, तो बढ़ता रहेगा आपका, काम अच्छा चलता रहेगा आपका। और जिनका संकल्प होता है सत्संग, उनका फिर सत्संग बढ़ता जाता है, उनका बिजनेस ठप हो जाता है, काम धंधा नहीं चलता फिर ठीक से। चूज, आप बोलेंगे दोनों, तो दोनों बैलेंस करो, बैलेंस करो, बिठाओ बैलेंस। आपसे बैठ सकता हो तो बिठाओ, मैं नहीं कह रहा नहीं बैठेगा, जरूर बैठेगा, बिठाओ, दोनों का बैलेंस बिठाओ। सत्संग में भी प्रॉपरली अच्छे से लगना है और बिजनेस को भी अच्छे से करना है। पैसा देखिए, पैसा एक माध्यम है, पैसा आप खा नहीं सकते, लेकिन रोटी तो पैसे से ही आती है। पैसे से नींद नहीं खरीद सकते, लेकिन बिस्तर तो पैसे से ही आता है। तो इस तरह की कुछ बातें हैं, धारणाएं होती हैं अपनी अपनी। धारणा जिनकी है कि हम सत्संग में आगे बढ़ें, वो उस तरह का संकल्प करना पड़ेगा उनको कि मेरा जीवन निष्कामी बने और मुझे सत्संग में आगे बढ़ना है। जैसे दादा भगवान का 40 साल से पहले का जो जीवन था वो टोटल बिजनेस का था, बहुत पैसा कमाया था उन्होंने, हीरे के व्यापारी थे, कपड़े के भी बाद में व्यापारी बने, पर फिर वो उन्होंने लड़कों को अपनी दुकान वगैरह दे करके वो फिर सत्संग में लग गए। हमारा क्या संकल्प है? रिटायर होकर कुछ लोग आते हैं, कहते हैं हम सत्संग में लगना चाहते हैं, फिर गायब हो जाते हैं। तो ये संकल्प नहीं हुआ, ये सिर्फ एक, एक जुमला हुआ, एक डायलॉग हुआ। हर पिक्चर में एक हीरो के अलग-अलग डायलॉग होते हैं, वो डायलॉग छोड़ता है, बहुत लोग पसंद करते हैं, डायलॉग बड़ा अच्छा था, ये बड़ा अच्छा था, बड़ा अच्छा था। उसके बाद वो दूसरी पिक्चर में दूसरे डायलॉग, उसका कोई एक डायलॉग मतलब कोई प्रसिद्ध हो जाता है डायलॉग, है ना, माँ तुझा।
मैं नहीं आ रहा मंदिर में, है क्यों सीढ़ियों पे बैठा है, क्या भगवान यहाँ नहीं है? जो भी जो डायलॉग्स जो चले, वो दीवार वीवार क्या थी, वो बड़े बड़े डायलॉग चले थे। लेकिन फिर बहुत सारी नई पिक्चरों में नए डायलॉग, ये वो ये वो, तो संकल्प उनके कुछ नहीं होते, वो सब डायलॉग्स हैं। ऐसे हम जब तक कह रहे हैं हाँ सत्संग में लगना चाहते हैं, बढ़ना चाहते हैं, डायलॉग है। संकल्प तब माना जाएगा जब दिल से उठेगी, आपके हुक एक अंदर से आवाज आएगी, मुझे सत्संग में लगना है, आगे बढ़ना है, भगवान की तरफ चलना है, भगवान से मिलकर एक होना है। ये जब एकदम से तड़प हो जाएगी तो काम बन जाएगा। फिर बिजनेस बिजनेस पैसा वैसा ध्यान मत देना, वो भगवान देंगे, भगवान ध्यान रखेंगे, वो हमें नहीं रखना, फिर ध्यान भगवान रखेंगे, जैसे रखेंगे, जाही विधि राखे राम ताही विधि रही है। और मैंने तो देखा है वो अच्छे से रखते हैं। जो भक्तों का आप चरित्र सुनते हैं, गरीब थे, पकड़ी थे, ये थे, वो थे, वो सबका संकल्प ही यही था, हमको कुछ नहीं चाहिए भगवान, हमें तो सिर्फ आपका नाम, आपका भजन। उनका संकल्प वो था, तो वो सिर्फ भजन करते रहे। रोटी मिल गई, दो टुकड़े खा लिए, नहीं तो एक गुदड़ी पर, एक चिथड़े पर, फटी बोरी पर पड़े हैं, अपना राधे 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 या हरे कृष्ण हरे कृष्ण कर रहे हैं। उनके वो संकल्प थे, भगवान ने उनको गरीब नहीं बनाया। जब नामदेव जी ने कहा भगवान से, ये रंका बंका गरीब क्यों है, तो भगवान ने आवाज़ आई, ये चाहते ही ऐसा है, मैं क्या करूं, मैं देना चाहता हूं तो ये लेते नहीं। तो नामदेव ने कहा मुझे दिखाइए आप, चल कलो ये लकड़ियां बीन कर लाते हैं जंगल से, बेचते हैं, कल देखना क्या होता है। ठीक है भगवान। नामदेव पहुंच गए जहां वो लकड़ियां बीना करते थे, छुप कर देखने लगे तो लकड़ियों के गट्ठर रखे हुए थे जगह जगह। रंका बंका ने एक भी गट्ठर नहीं उठाया, अपने आप लकड़ियां बीनी, उठा के चलने लगे। नामदेव निकल आए, हाँ भाई साहब, भाई लोग, मतलब एक वो हस्बैंड वाइफ थे वो, तो आप लोग जो है ये लकड़ियाँ इतने गट्ठर रखे हैं, क्यों नहीं ले जाते, बेचो ना, पैसा आएगा। बोले हमें किसी की अमानत नहीं चाहिए, हम तो अपनी मेहनत का खाते हैं, अपनी मेहनत का खाते हैं, भजन करते हैं, हमें किसी के। बोले किसी के तो किसी के भी नहीं है, तो गट्ठर रखे हैं, किसी के नहीं है ये। बोले आपको पता है किसी के नहीं है? हाँ पता है किसी के नहीं है, तो आप ले जाओ ना इन्हें, फिर हमें क्यों राय दे रहे हो, आप ले जाओ, हम तो मेहनत की कमाई खाते हैं। मेहनत से जितना उन्होंने बटोरा उतना वो ले गए, मार्केट में बेचा, रूखी रोटी खा के अपना भजन करते रहे। ये इनके संकल्प होते हैं। ये उदाहरण आप हमेशा याद रखिएगा, भक्तों के संकल्प होते हैं, हमें कुछ नहीं चाहिए, हम तो पकड़ी अच्छे, हम तो भजन करना है हमें। अब बताओ आप क्या करोगे? नामदेव ने क्या कर लिया, भगवान ने क्या कर लिया? अब भगवान ने कहा नामदेव देखो, तुमने कहा था, मैंने किया, पर कुछ नहीं हुआ।
एक जगह ही रंका बंका जा रहे थे रेगिस्तान में, तो पैर किसी चीज़ से टकराया, नीचे उठा के देखा तो सोने के गहने एक पोटली में बंधे हुए थे। उन्होंने झट छोड़ दिए, मिट्टी से ढके आगे बढ़ गए। ऐसा नहीं है कि भक्तों के जीवन में माया नहीं आती, पैसा नहीं आता। भगवान तो सब देने, भगवान ने कहा गीता में, अपने भक्तों का योगक्षेम मैं वहन करता हूँ। हमें है किस बात की चिंता? अब हमें विश्वास नहीं होता, ये हमारे सबकॉन्शियस माइंड की फीडिंग है। सब पे विश्वास नहीं करना चाहिए, कौन कैसा है कौन कैसा है क्या पता, ये सबकॉन्शियस माइंड की फीडिंग है। चलिए अब पार्ट टू, मेहनत। मेहनत का डायरेक्शन सही होना चाहिए। जो आगे बढ़ना चाहते हैं, आपकी मेहनत का डायरेक्शन सही होना चाहिए। गलत जगह मेहनत करोगे तो कुछ नहीं निकलेगा, परिणाम कुछ नहीं निकलेगा। उदाहरण लेते हैं, एक लड़का एक बार साइकिल चला रहा था, कुछ पहाड़ी सा एरिया था उतार चढ़ाव का। वो देखता है करीब एक किलोमीटर की दूरी पर थोड़े से बुज़ुर्ग हैं, थोड़े से बुज़ुर्ग, और वो साइकिल चला जा रहे हैं आगे। लड़के को जैसे होता है लड़कों को, इनसे आगे निकलना है। अब जाना था उसको ट्यूशन पढ़ने, पर आ गई है वो उसको दिमाग में। अब चला, तेज चलाने लगा। अब एक किलोमीटर की दूरी, जो क्योंकि ऊंचाई नीचाई का रास्ता था, वो दिख रहे थे, कभी नीचे चले जाते थोड़ा, कभी ऊपर दिखने लगते। तो तेज चलाकर हाँफता हुआ हाँफता हुआ हाँफता हुआ आया उनके पास, उनसे आगे निकल गया, I one में जीत गया। उन्हें कुछ नहीं पता क्या हो रहा है, <laughs> कौन है भाई, होगा कोई। वो अपने रास्ते चलने लगे। हाँ मैं जीत गया, अब रुका, हाँ, हाँ, मैं जीत गया। ट्यूशन अब याद आया, ओ अरे दस मिनट तो निकल भी गए। और ट्यूशन जो टीचर का घर था वो तो उधर आगे राइट साइड में मुड़कर जाने का था, गली में, उधर उधर सड़क पर जाना था। अब जो वो लौटा है हाँफता हुआ, आधा घंटा तो लेट हो गया। ट्यूशन के टीचर ने डांट लगा दी, भगा दिया। ट्यूशन भी गया और उसे जीतने का कोई लाभ, कोई लाभ। ऐसे हम लोग कंपटीशन करते रहते हैं, एक दौड़ में लग जाते हैं जिससे हमारा कोई संबंध नहीं है। फलाने ने पैसा कमा लिया, हम भी क्या करोगे? आपका एक लक्ष्य होना चाहिए। आपका लक्ष्य पैसा कमाना है, चलो किस लिए? वाई क्लियर होना चाहिए, क्यों? वाई क्लियर होना चाहिए, why I want to earn money, मैं पैसा क्यों कमाना चाहता हूँ, क्यों? रीज़न पता होना चाहिए, तो तो वो पैसा आपके काम आएगा।
पैसा बहुत कमा लिया, करना था सो ना कियो, परो लोभ के फंद, नानक समय रम गयो, अब क्यों रोवत अंध। समय बीत गया, अब आदमी सोचता है, रोता है अंधे की तरह, जब समय था तो गंवा दिया। लक्ष्य होना चाहिए, पैसा क्यों, आपको क्लियर होना चाहिए, इसलिए चलो ठीक है, वेरी गुड, अब आप लगो, अब ठीक है, क्योंकि लास्ट में टाइम निकल गया, कुछ भी हो गया, लेकिन आपका अंदर में एक आवाज़ आएगी, मेरा जो लक्ष्य था वो मैंने प्राप्त करा। आप कहेंगे ये दुरंगी बात, दो तरह की बात क्यों करते हैं? एक तरफ कहते हैं भगवान में लगो, एक तरफ कहते हैं पैसा कमाना है तो कमाओ। देखिए भगवान ने गीता में एक बात कही है, हे अर्जुन, सब लोग भगवान को प्राप्त नहीं कर सकते, हजारों में कोई एक भगवान की तरफ बढ़ता है। ये गीता का वाक्य है, मैं नहीं बोल रहा। भगवान ने गीता में कहा है, हे अर्जुन, हजारों में कोई एक मेरी तरफ बढ़ता है। अब बताओ मैं क्या करूं? मैं आपको उपदेश करूं भगवान में लगो, भगवान में लगो, भगवान में लगो। मान लीजिए इस समय 400 लोग हैं, कितने लोग लगेंगे भगवान में? अभी अगर मैं कहूं हाथ खड़ा करो तो कितने लोग खड़ा करेंगे? सारे। क्या आप लग जाओगे भगवान में सारे? इसलिए हमको दोनों ऑप्शन, भगवान ने संसार बनाया, संसार है, भगवान ने पैसा बनाया, भगवान ने पद, मान प्रतिष्ठा, अभी चुनाव आ रहे हैं, ये नगर निगम टाइप के चुनाव आ रहे हैं, तो ये सब बनाया है भगवान ने। अब कितने सारे लोग इसमें लगेंगे, कितने झंडे फहराएंगे, कितने लोग जो है वो हम जो भी जाएंगे वोट देंगे, फलाना फलाना, ये क्या है, ये सब क्या है? तो जो भगवान की तरफ चलने वाला है उसके लिए ये सब क्या है, और जिनके लिए वही सब कुछ है उनके लिए वही सब कुछ है। भगवान क्या है? सब तरह के लोग होते हैं ना। तो इसलिए गुरु की वाणी मैंने जब सुनी तो उसमें सब तरह की बात चल रही थी। मुझे लगा यार ये तो मज़ा नहीं आ रहा, मैं अपनी बात बता रहा हूँ, एक बात चलनी चाहिए। मैं तो यहाँ इसलिए आया हूँ कि भगवान कैसे मिले, एक बात चलनी चाहिए। तो उन्होंने कहा खाली तुम ही आए हो या क्या, इतने सारे आते हैं, इनको तो अपनी डोज चाहिए ना। जब आप जाते हैं मार्केट में कोई कपड़ा खरीदने, तो दुकानदार एक कपड़ा दिखा दे, हमारे पास तो एक ही है जी, और दुकान का एक ही हुई वो, तो आप दसियों तरह के वो दिखाता है तब चूज़ करते हैं आप। इसी तरह हम लोगों के मन हैं, दसियों तरह की बातें सामने आती हैं, हम चूज़ करते। देखिए एक और दृष्टांत है, एक, एक बाबा जी एक शहर में आगे की तरफ अकेले किनारे पे बैठे हुए थे, सड़क किनारे, और आवाज़ लगा रहे थे, जो चाहोगे सो पाओगे, जो चाहोगे सो पाओगे। ये क्या मतलब हुआ इस आवाज़ का? भगवान को चाहोगे तो भगवान को पाओगे, संसार को चाहोगे संसार को पाओगे, मतलब बढ़ोगे उसमें, जो भी करोगे आखिर में सब छूट जाएगा। वो एक अलग बात है, वो तो एक अलग बात है, सबको मालूम है एक दिन मरना है, तो क्यों लक्ष्य रखते हैं हम तरह तरह के? ये अपना अपना शौक होता है, ये अपना अपना अंतःकरण होता है, इसमें किसी की गलती नहीं है, ऐसे ही होता है। ठीक है, तो अब एक लड़का जो है, और लोग तो हंस के और क्या बकवास कर रहा है, जो चाहोगे सो पाओगे। एक लड़का आया, बाबा जी मुझे नया काम करना है, नया काम डालना है, मैं चाहता हूँ मैं व्यापारी बनूँ, एक सफल व्यापारी बनूँ, कैसे होगा? आप कह रहे हो जो चाहोगे सो पाओगे, कैसे होगा? तो बाबा जी ने कहा, देखो बेटा मेरे पास तो कुछ है नहीं, मैं तुम्हें कुछ दे नहीं सकता, लेकिन मैं तुम्हें कुछ मंत्र दे सकता हूँ, उन मंत्र के आधार पर तुम जो चाहोगे सो पाओगे। तो लड़का कहता है वेरी गुड, मंत्र बताइए मुझे, भाई मैं जितना पालन कर सकता हूँ कर प-, करूँगा। तो बाबा जी कहते हैं कि मैं तुम्हें एक हीरा और एक मोती समझ लो, ऐसे मंत्र दे रहा हूँ। लड़का कहता है वेरी गुड, हीरा और मोती, वाह, मैं हीरे का ही व्यापार कर लूँगा। खैर बाबा कहते हैं देख मेरे पास नहीं है, लेकिन मैं तुम्हें एक बात बता रहा हूँ। उसका एक हाथ पकड़ा और उसमें उन्होंने कुछ रखा ऐसे करके, जैसे करते हैं ना, ऐसे करके ऐसे करके। तो लड़के ने देखा वो कुछ नहीं था, कोई बात नहीं। तो कहा मैं तुम्हें एक मंत्र दे रहा हूँ, ये है इस दुनिया का सबसे अनमोल हीरा है समय, इसको कभी मत गंवाना, इसको किसी को मत देना, मतलब वेस्ट नहीं करना, आलतू फालतू नहीं वेस्ट करना, काम से काम रखना, अपने काम में आगे बढ़ना, समय को बेकार नहीं गंवाना। समय एक हीरे के समान है और हीरा तो जाकर फिर आ सकता है, समय जाकर फिर नहीं आता। जितना समय हमारी उम्र का बीत गया उतनी आयु हमारी कम हो गई। लोग कहते हैं मैं 70 साल का, I am 70 years old, या जैसे कहते हैं हाँ, हाँ, हम हमारी सेवेंटियथ बर्थडे है, बर्थडे मनाते हैं, 70वीं बर्थडे है। 70 साल जीवन के निकल गए। अब आयु जितनी भी है बस उतने ही साल बचे हैं।
तो बाबा जी ने कहा समय को व्यर्थ नहीं गंवाना, तुमको जो भी काम करना है, कारोबार करना है, टाइम वेस्ट नहीं करना, मेहनत करना। दूसरा लड़का कहता है आप दूसरा मंत्र दीजिए। तो दूसरा हाथ पकड़ते हैं बाबा उसका और हथेली पर ऐसे रखकर कहते हैं, बेटा ये दुनिया का सबसे कीमती मोती मैं तुम्हें दे रहा हूँ, इसको धैर्य कहते हैं, patience, sustained dedication for a long period of time. किसी को कुछ बनना है तो उसके लिए एक बात बनती है। एक बार एक बैडमिंटन का चैंपियन अपने इंटरव्यू में वो कह रही थी कि मैंने अपनी ज़िंदगी में ऑब्ज़र्व किया है, दो दिन में कुछ नहीं होता, एक दिन में कुछ नहीं होता, जादू से कुछ नहीं होता, शॉर्टकट कोई नहीं होता, मेहनत सब कुछ है और मेहनत भी sustained dedication for a long period of time, लंबे समय तक लगातार लगे रहने से धैर्यपूर्वक और प्रेमपूर्वक और पूरा जुनून के साथ मेरा यही लक्ष्य है, इस भाव को रख करके जो लोग लगे रहते हैं वो बढ़ते ही चले जाते हैं। समय लगता है, धैर्य रखना पड़ता है, हैव पेशेंस। जल्दी का काम शैतान का एक कहावत है, जल्दी कोई काम नहीं होता। जल्दी हो भी जाते हैं, कुछ काम हो भी जाते हैं, लेकिन जो समय के साथ जो काम होता है, कहते हैं ना समय से जो फल पकता है उसकी मिठास ही अलग होती है। और जो जल्दी तोड़कर आजकल पका कर देते हैं ना, कितने खट्टे खट्टे फल निकलते हैं आजकल। देखने में पका हुआ होता है, खाने में खट्टा होता है। क्यों? फल तो मीठा होना चाहिए। ये कच्चे तोड़कर पका देते हैं। जल्दी का काम शैतान का या जल्दी का काम बेकार। धीरे धीरे रे मना धीरे सब कुछ होए, माली सींचे नौ घड़ा ऋतु आए फल होए। समय आता है, फसल का समय होता है पकने का, तभी जो फसल पक के तैयार होती है वो बढ़िया होती है। कच्ची फसल किसी काम की नहीं होती। तो मॉरल है इसका दृष्टांत का कि लक्ष्य प्राप्ति के लिए सदा समय और धैर्य, समय और धैर्य नाम के हीरे मोती अपने साथ रखें। अपना समय कभी व्यर्थ न जाने दें। और कठिन समय में, कठिन समय भी आते हैं, सबके जीवन में आते हैं, धैर्य का दामन न छोड़ें, सफलता अवश्य प्राप्त होगी।